रामनगर में एक युवक ने अपनी पत्नी पर धोखाधड़ी कर दूसरी शादी का आरोप लगाते हुए कराया चार लोगों पर मुकदमा, जबकि मामले में पूर्व में महिला भी अपने पति और सास के खिलाफ दर्ज करा चुकी है दहेज एक्ट का मुकदमा। रामनगर में एक ऐसा मामला सामने आया है, जहाँ एक महिला ने अपनी पहली शादी की जानकारी छुपाकर एक युवक से दूसरी शादी रचा ली। मामले में कोतवाली पुलिस ने न्यायालय के आदेश पर इस युवक की पत्नी समेत चार लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी समेत विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर मामले की जाँच शुरू कर दी है। वहीं उक्त मामले में जानकारी देते हुए कोतवाल अरुण कुमार सैनी ने बताया कि रामनगर निवासी मनीष अग्रवाल ने पुलिस को तहरीर देते हुए आरोप लगाते हुए कहा है कि ग्राम पाटकोट की रहने वाली महिला ने अपने आप को कुंवारी बताकर उससे शादी कर ली, जबकि महिला पहले से ही शादीशुदा है और उसने धोखाधड़ी से उससे शादी की थी। जब उसे पता चला तो उसने इसका विरोध किया तो महिला ने उसे फंसाने की धमकी दी और महिला के इस काम में कुछ उसके रिश्तेदार और परिवार वाले भी शामिल रहे। बता दें कि युवक को शादी के बाद पता चला कि महिला पहले से ही शादीशुदा है। पूरे मामले में युवक न्याय के लिए कोर्ट में गया था, जिसके बाद कोर्ट के आदेश के बाद पुलिस ने मामला दर्ज किया। पुलिस ने कोर्ट के आदेश पर आरोपियों पर महिला समेत चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। वहीं इस मामले में इसी साल सात जुलाई को इस महिला ने पुलिस को दी तहरीर में बताया था कि उसका पति मनीष अग्रवाल के साथ 8 दिसंबर 2022 को हिंदू रीति रिवाज के साथ विवाह संपन्न हुआ था। उसका आरोप था कि शादी के कुछ समय बाद से ही उसका पति और सास उसके साथ जाति सूचक शब्दों का प्रयोग कर मारपीट करने के साथ ही दहेज के लिए प्रताड़ित करते थे। महिला का आरोप है कि वो छः से सात महीने की गर्भवती है और 21 अप्रैल को उसके पति और सास ने उसे मारपीट कर घर से निकाल दिया था। इस मामले में पुलिस ने महिला की तहरीर पर उसके पति और सास के खिलाफ मारपीट और दहेज एक्ट का मुकदमा दर्ज किया था। कोतवाल ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है। वहीं मामला शहर में चर्चा का विषय बना हुआ है।
देखिए, एक न्यायालय के आदेश से वादी मनीष कुमार की तहरीर पर हमारे द्वारा एक मुकदमा पंजीकृत किया गया है, जिसमें महिला ने पहली शादी को छुपाकर और गलत तरीके से धोखाधड़ी कर उसके साथ शादी की है। इस संबंध में अभियोग माननीय न्यायालय के आदेश पर अभियोग पंजीकृत कर विवेचना की जा रही है।
सर कितने आरोपियों के खिलाफ?
इसमें कुल चार आरोपी हैं।